नमस्कार दोस्तों मैं दिपिका स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल दिपिका मेडिटेशन पावर में आज हम बात करेंगे स्ट्रेस के विशे में मेडिटेशन करके हम स्ट्रेस को काफी कम कर सकते हैं परन्तू उससे पहले हम यह जानते हैं कि स्ट्रेस है क्या जब परिस्तितियां आपके कंट्रोल से बहार हो जाती हैं तो उस स्टिति को हम स्ट्रेस कहते हैं स्ट्रेस दो प्रकार का होता है पॉजिटिव एंड नेगिटिव पॉजिटिव स्ट्रेस में आप परिस्तितियों से लड़ते हुए विजय प्राप्त कर लेते हैं और नेगिटिव स्ट्रेस जिसमें इनसान उन पर इस्तितियों से विजय प्राप्त नहीं कर पाता और उन पर इस्तितियों से ड़ता रहता है जिसमें वैं सफल नहीं हो पाता उसकी इस्तिती से स्ट्रेस और भी ज़्यादा बढ़ जाता है स्ट्रेस को कुछ चीजों से काफी हद तक कंट्रोल किया जा सकता है तो आज हम उसी विशे पर चर्चा करेंगे जब आपको स्ट्रेस हो तो खुश रहने की कोशिश करें पर्यास चारी रखें कूल रहें, काम रहें वह चीजे करें जो आपको आनन देती हैं म्यूजिक सुनें, वाक करें या अन्य कोई होबी को अपनाएं अपनी फेलिंग्स को किसी ना किसी के साथ शेयर करें अपने परिवार के साथ समय बिताएं परिवार के साथ संबंदों को अच्छा बनाएं आप उनके साथ रहेंगे तो आपको स्ट्रेस कम होगा एक्सेसाइस या योगा अच्छा तरीका है स्ट्रेस को दूर करने का मेडिटेशन बहुत ही अच्छा तरीका है स्ट्रेस को दूर करने का मेडिटेशन से आपका मन शान्त हो जाएगा और जो विजार निरंतर आपके मन में चलते रहते हैं वे विजार कम आएंगे और आपका मन जो है वो शान्त रहेगा नेचर के साथ कनेक्ट रह सकते हैं जब आप नेचर के साथ कनेक्ट रहेंगे तब आपको स्ट्रेस कम होगा आप वहाँ जाएं जहां पर फूल हो पेड हो या शान्त पानी बह रहा हो मेडिटेशन कीजिए बगवान में विश्वास रखिए कि आपके साथ जो होगा वो अच्छा होगा अपनी सोच को पॉजिटिव रखिए नेगिटिव थौट्स को आपके माइंड में मत आने दीजिए और वो चीजें बिलकुल मत कीजिए जिनसे माइंड में नेगिटिविटे आती है बट अगर आपको लगातार एक महीनी से ज्यादा स्ट्रेश लगता है तो आप किसी मनों चिकट्स को जिरूर भिले जो की आपको अच्छी चिकट्सा के द्वारा स्ट्रेश से दूर रहने का उपाहे बताएंगे इसी के साथ मैं दीपी का इजाजत लेती हूं दोस्तों तब तक खुश रही है स्वस्त रही है स्टे पॉजिटिव स्टे ब्लेस्ट धन्यवार